हेलो एंड वेलकम एब्रीवन स्वागत आप सबका हमारे यूटूब चैनल इंग्लिस ड्रोप के अंदर आज की इस वीडियो में बात करेंगे क्लास टेंथ के इंग्लिस मॉडल पेपर के बारे में देखो इस मेडल पेपर के अंदर जो हमारी बूक्स है दोनों बूक्स जिसमें पोइम जो भी ऐड कर लिया गया है जितने भी सारे क्योशन जो बन सकते हैं एकजाम में पूछने की जो संb 소ावना है जो 99 एकजाम पर संदेग पूछने की आपको करना ही है सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर नहीं क्या है तो और अपने जो जितने भी सारे दोस्त है उन सब को भी क्या करना इनको शेयर करना था कि आपके साथ साथ उनको भी इस वीडियो का फाइदा मिल सके साथ ही क्या करना है हमारा इस वीडियो को लाइक करने की कोशिज करेंगे कोशिज कर लेंगे हो या ना हो बाद में देखा जाएगा एक बार कोशिज करके जरूर देख लेना पिर हम आगे बात करें क्यूशन के उपर यहां से हम हमारा क्यूशन है वह स्टार्ट होता है पहला परसंद है मतलब चेप्टर वाइज इस सारे चेप्टर वाइज है वहां से लिए तो आपको डूने में भी ज्यादा जो मतलब उसकी लग नहीं होगी लिका है सबसे पहले प कोई बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूशन है वाई डिद लेंचो कोल दे रेंड्रोप से न्यू कोई नेक्स्ट चोचोता क्यूशन वह है हाव केन यू सैदेट लेंचो है एन अन फ्लिंचिंग फेट इन गोड की मतलब वह अटूट विश्वास के से था उसका बगवान के अंदर तभी तो उसने लेटर लिखा था पांच वाजूशन द्रोइक करेक्ट्री सकेच पोस्ट मास्ट्र पोस्ट मास्ट्र का केच के याद कर लेना है साथ इमारी भुक में जितने भी हमें करेक्ट्री सकेच दिये हुए हैं उनको एक बार जरूर पढ़के जाए जिक्स लिखाए वाट आइडल इडिड ही शेट आउट फॉर दे फ्यूचर ऑप्रिका नेल्सन मंडेला वाल पार्ट में से है कि उसने क्या-क्या मतलब अपने साउथ अप्रिका के फ्यूचर के बारे में विचार बनाए थे साथ वा क्यूचर है हाव कें यू से दैट टैन में इजन ओटम डे इन शाउथ अप्रिका के बार दस महीं को पत्जट का दिन क्यूं माना जाता है शाउथ अप्रिका के अंदर आट वा क्यूचर है वाट इस दे विजन ओब नेल्सन मंडेला फोर दे फ्यूचर ओप साउथ का मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूचर है वो यह है नेक्स्ट है नुवा इस्ट नेल्सन मंडेला आइडिया अबाउट करेज लौ एंड है यह भी अच्छा क्यूचर माना जाता है दसवा क्यूचर है वह में देर का है वाई वाज दे यंग सीगल अलोन ओन हीज लेज ग्यार यह बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूचर है कि जब उसने एरोप्लेन को लेकर जब वो मतल़ स्ट्रों के अंदर उस्टूपान के अंदर प्रवेस्ट करता तो उसका एक्स्पिरेंस क्या होता है फोर्टेंट क्यूचर है वाई वाज दे यंग सीगल तो बताना क्यसा था सोड़वा क्यूशन है वाट टेल्स यूट एट एनी लौड हर ग्रांड मदर यह जो चोटा क्यूशन दो नूमर का क्यूशन पुचा जाएगा वो है कि आपको कैसे पता चलता है कि वह अपनी दादी से बहुत ज्यादा प्रेम करती थी जो सत्रवा क् क्या जानते हैं लेकिन इसका जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूशन है वो यह होगा यह पिर जो डायरी वह तो यह क्यों लिखना चाहती है यह फिर उसने डायरी क्यों शुरू किया और यह जो जाएदा अच्छा क्यूशन बनता वह यह है वाइड जो पेपर है उसमें ज्यादा पेशेंस मतलब धरी है वह होता है 22 है वह कहां बैठती थी और क्यों बैठती थी सबसे पीछे बैठती थी और क्यों बैठती थी यह हमें बताना है दो नंबर का क्यूशन आएगा यह चोटा क्यूशन कि यह कॉंटेस्ट किसने जीता तो वंड़ा ने जीता था उसने क्या किया था वह हंडेड ड्रेसेज थी वह ड्रॉन कि थी लेक्स नेक्ट है 24 क्यूशन राग क्यूशन है वह ध्यान से देखने नहीं में जरूर पुछा जाएगा देखो चैरेक्टरि स्केज की बात और य पुछा जाएगा या फिर क्या पुछ जाएगा कंपेरिज्न पूछा जाएगा वंडा ईंडर व अंदर दो नेगस्ट है रहाँol कि जो मजाग उड़ाती थी वह बताना है इसब्सकें और कि स्का Mys calories के या 504. स्कूल के लिए क्रिस्मस कैसे था हमें यह बताना है नेक्स्ट लिखा है वाट आर अर्दर्स इन गोवा आ नोस्टेलरजारब घमा कि यह पताना है यह त्व हाव आज जा इन्टर बेकर सें मॉर्निंग में वह बैचने के लिए एंटर करते थे तो वह कैसा होता था वह पूरा माहोल बताना है 33 है वो किस प्रकार दिखाई देता वो सामान किस प्रकार लेक्षा था वो पूरी डीटेल के अंदर आजाएगी वेर एंड वाट इस गुर्ग या तो क्यों सब्सक्राइगा तो वेर इस गुचे जाएगा या फिर वाट इस गुचे जाएगा बड़ा हो तो दोनों दिशेंट था कोड़ा उपिपूल का उनके बारे में बताना है कि क्या था किस प्रकार वो लोग वहां पर आये थे किस प्रकार मतलब यहां पर इंडिया में उन्होंने रहना शुरू किया था वाट आर दे लिजेंड लिजेंड अबाट दिस्कवरी ओप टी कि जो प्रकार चैंज किया था वाट इस थीम अपको जुरूर देखके जानी है वाट डू फाइर आइस इंडिगेंट इन दे पोइम यह क्यों अच्छा क्यों है फाइर और आइस जो है क्या इंडिकेट करती है इस पोइम के अंदर उनको क्यों यहां पर सामिल किया गया है इन न आइडिया या फिर थीम यह ज़रूर आपको देखकर जानी है हाउ डज टाइगर लुक इन हीज केज जो एक टाइगर है वो अपने केज में किस प्रकार दिखाई देता जो स्रियागर के अंदर होता है 45 क्यूशन है वो यह है हाउ डज एन एसन लोयन लुक और अगला है 46 ह हाउ डज बेंगल टाइगर लुक 47 है वाट इस थीम ओफ देपों हाउ टू टेल वाइल एनिमल वाइल टेल वाइल एनिमल्स तो यह पोईम थी उसकी थीम बतानी है हाउ डू यू थिंग अमेंडा वाई हाउ ओल डू यू थिंग अमेंडा इस आप क्या सोचते हैं कि अमें के अंदर मेंशन की गई है पचासवा क्यूशन है वाट इस थीम ओफ दो पोईम अमेंडा अमेंडा पोईम की जो थीम है वो में बतानी है फिर है फिप्टीवन हाउ आर दे अनिमल्स डिप्रेंट फॉम्न बिंग्स बहुत अच्छा क्यूशन है मान के चलो एक्जाम में ज इसका जो सेंटल आइडिया फिर थीम है वो क्या है वाई आर दे बर्ड इंसेक्ट एंड अफेक्टेड वाई अप्चेंस ओफ ट्रीज प्यड़ों के अनुपस्तिती में इनके उपर क्या पर वाउ पड़ता है बर्ड के उपर इंसेक्ट के उपर और सन के उपर नेक्स लि सर्ज्री ओप विक्ट्री विक्ट्री ओप सर्ज्री ऐसे जो चेप्टर का नाम दिया गया उसमें यह पहला चेप्टर है वाई इस मिसेज पंफ्रे वरीड अबाउट ट्री की दोन बड़ा क्योशन है कि उसको किस प्रकार की चिंता थी उस डोग के बारे में हाव मिस्टर है वह डॉइट के जो मिसेज पंफ्रे यह भी अच्छा क्योशन है वाट डज हरी सिंग से अबाउट डिफरेंट रेक्शन भाई हाँ जैसे लोगों के घर में चोरी होती है तो लोगों का क्या क्या रिक्शन होता गरीब का क्या पूर का मतलब जो रिच आधी होता उसका ए इवरी मत वाई इस इट वाई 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 वाज इट डिफिकल्ट व्ट अनी अनील को लूट ना क्यों मुश्किल ठा और ये दोनों के उसे बहुत अच्छे माने जाते हैं नेक्स्ट लिखा है वाट वाज ही थिंकिंग वेंदे ट्रेंग दे लेब ट दे स्टेशन पाई है वो इस्टेशन को लेट कर जाती है जब वो हरी सिंग भागता है पैसे चुरा कर फिर वो इस्टेशन पर जाता ट्रेंड शूट जाती है तो वह आपर खड़ा-खड़ा क्या सोचता है वह में बता ना करेक्टरिस केज और अनील दोनों का करेक्टरिस केज एक बार जरूर अब है। इस उसेबल को अधर सिक्रेट एजेंट से डिफरेंट अलग बताया गया है वह बताना है और करेक्टरिस केज बताना है लुद का वाई वाज दो सेबल वाण टुट रिट ओव मेक्स की वह मेक्स से शुटकारा क्यों पाना चाहता था सेवन टी-वन है वाइड़ ग्रेस मैं परिसाटिक होुछ पकड़ने के लिए आता है तो उसके साथ वहां पर क्या होता है वह में बताना है what kind of a person madam loiselle why is she always unhappy madam loiselle किस प्रकार के वेक्टित्व की और थी और वो हमेसा दुखी क्यों रहती थी 75 है the course of the loiselle's life change due to necklace इस necklace की वज़े से लोजे से जीवन में क्या-क्या परिवर्थन हुआ वो हमें बताना है give a character sketch of Matilda Matilda का रेक्टिस के पताना है 77 में लिखा है how did how did loiselle repay for the lost necklace उसने किस प्रकार रिपे किया था उस necklace का 78 लिखा है why is police father worried about her बोली के पिताजी उसके बारे में क्यों चिंतित थे उसकी साधी के बारे में क्यों चिंतित थे next लिखा 79 how did school and teacher या तो प्रेंट्स एक्सेप्ट विसंबर्स मेरे मेरीज प्रकोजल यह और एटीवन है राइट अबाउट दे फेमिली ओफ रामलाल बोली के जो परिवार है उसके बारे में बताना है क्यों क्यों मेंबर थे उसके अब बात करें स्टोरीज की स्टोरी है आठ यहां पर पहली है ए वॉल्प एंड लेंब दूसरी है ओनेस्ट वुड कटर लॉन एंड माउस पोक्स एंड क्रेंड बी एंडव क्लेवर केप्चलर टूप्रेंट्स एंड बीयर हैर एंड बी माइफ या बेस्ट टीचर विलेज लाइब और ड्राउनिंग बोई डूपता हुआ बच्चा या मतलग किस प्रकार यह बच्चे को बचाया गया वह बताना है इमेल की बात करें और अरेंजिंग ऑनलाइन काउंचलिंग ओन और अरेंजिंग एक्स्ट्र क्लाशेज पूर इंग्लिज्ज और मैथ लेक्चर ओन हाव टू यूज कंप्यूटर लेक्चर ओन हाव टू यूज अच्छा हाँ यह बताना है कि किस प्रकार आप एक लेक्चर की व्यवस्ता करवाएं बच्चों के लिए ताकि उनको पता च अपने फादर को इमेल करना है और फिर पूर कंडिशन और क्लास रूम इस्कूल बिल्डिंग यह भी देखना चाहिए तो देख सकते हैं एक बार फिर है इन फॉर्मल लेटर आने के संभावना बहुत ज्यादा है इमेल और इन फॉर्मल लेटर यह दोनों मिलेंगे पेपर के अंदर फिर भी अगर यह आ जाए तो एक बार देखे चले जाएंगे फिर पहला तो है कि आपके फ्रेंड ने गोल्ड मेंडर जीता है अथलेटिक के अंदर तो उसको कॉंग्रेट करने के लिए लेटर लिखना है राइट लेटर टू यह इसक्राइविंग अबाउट जीए नूजा यह आपके पास केमरा नहीं है तो आप अपने लेटर लिखेंगे और रिक्वेश्ट करेंगे अपना कैमरा उधार दे फौर्थ कुशन है राइट लेटर ट्रेंड देचिक टूर्नामेंट्स रेड़ जो fifth question है write a letter to your father requesting him to send you money to buy a cycle आपको रहते हैं school दूस्टे जिगर transfer हो गया तो उसके लिए क्या करना है आपको पैसे पैसे वो cycle आ सके time पर school पहुंच सके ये था हमारा 10th class का paper एक बार exam में देने जाने से पहले एक बार इसको पूरा देकर जरूर जाएं तब तक अब हम बात करेंगे next video कर time मिलेगा तो grammar के बारे में हमें एक बार जरूर चर्चा करेंगे तब तक के लिए goodbye and take care